Hey guys, welcome back to Chill Medicos. तो यार अपन ने अपनी नई यूनिट स्टार्ट करवा दी है Special Sense, ठीक है। ये अपनी लास्ट यूनिट है यार physiology की, ठीक है। और अभी तक अपन ने सारी की सारी दस यूनिट्स कवर कर ली है physiology में, ठीक है। ये लास्ट यूनिट है यार, इसको भी मैं आपको जल्दी कंप्लीट करवा दूंगा, एक दो दिन के अंदर ये भी कंप्लीट हो जाएगी और इसके नोट्स भी अपने टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करता हूँ आपके लिए टेलीग्राम चैनल की लिंक, तो वहाँ पर जाना है, उस लिंक को खोलना है, ज्वाइन करना है टेलीग्राम चैनल को, ठीक है, और वहाँ से सारे नोट्स ले लेने हैं, ठीक है। तो यार स्टार्ट करते हैं अपना आज का मेनली टॉपिक, ठीक है, Photochemistry of vision, ठीक है। तो यार photosensitive pigments present in the rods cones, ठीक है, concern with the chemical basis of visual process, ठीक है। Photochemical changes in the visual receptor cells, ठीक है, called the Wald's visual cycle. तो इसमें अपने को मेनली पढ़ना क्या है, wald's visual cycle, ठीक है, क्योंकि क्या होता है कि कुछ रिसेप्टर सेल्स होते हैं, ठीक है, कोन और अपने कौन से रॉड्स, दो टाइप के होते हैं, ठीक है। और जो यहाँ पे जो रिसेप्टर सेल्स होते हैं, रॉड और कॉन सेल्स, ठीक है, वो क्या होते हैं, फोटो सेंसिटिव होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर पाए जाते हैं क्या, कुछ पिगमेंट्स, ठीक है, वो पिगमेंट्स सेंसिटिव रहते हैं किसके लिए, लाइट के लिए, ठीक है। जैसे ही लाइट पड़ती है उन पिगमेंट्स के ऊपर, तो वो पिगमेंट्स क्या करते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं और उनमें कोई भी चेंजेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो उनको अपन मेनली पढ़ेंगे किसमें, wald's visual cycle में, ठीक है। तो chemical reaction involve in the pigments leads to development of electrical activity in retina, generation of impulse, जिसे अपन Action potential बोलते हैं, transmit through the optic nerve. अब क्या होता है यार, जो रेटिना होता है, तो रेटिना में क्या होते हैं, ये सारे के सारे रॉड और कॉन्स, ठीक है, जो अपने सेल हैं, ठीक है, रिसेप्टर सेल्स हैं, इनके अंदर पिगमेंट्स होंगे। अब क्या होगा, ये पिगमेंट्स जब ब्रेक करते हैं तो क्या होता है, वहाँ पे डेवलपमेंट होता है किसका, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी का रेटिना के अंदर। और वही जो रेटिना के अंदर इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी का जनरेशन होगा वो कैसे होगा, एज अ इम्पल्स, मतलब Action potential के रूप में। और आपको पता है कि वो Action potential क्या करेगा, बाद में इम्पल्स जनरेट करेगा, जो कि ऑप्टिक नर्व के थ्रू जनरेट होकर चली जाएगी अपनी सी एन एस में, ठीक है, और वहाँ पे जाके ऑर्गन्स पास डिटरमाइन करेगा कि यार चल क्या रहा है मेनली बाहर, आपको दिख क्या रहा है, ठीक है। आगे बात करते हैं अपन पिगमेंट की, मेनली किसकी, Rhodopsin की, कि Rhodopsin क्या होता है, ठीक है। तो visual purple is a pigment, ठीक है, of a rod cell. Rod cell का ये क्या होता है, अपना एक पिगमेंट होता है जिसे अपन Rhodopsin बोलते हैं, ठीक है। इसका जो कलर होता है वो होता है विजुअल पर्पल, ठीक है। फोटोसेंसिटिव होता है, मतलब अगर लाइट आती है तो उसके कारण इसमें कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे, ठीक है। Present in the membranous disc located in the outer segment of the rod cells, ठीक है। कहाँ पे मिलेगी अपने को, present in the membranous disc located in the outer segment of the rod cell, ठीक है। बता देता हूँ यहाँ पे डायग्राम से, डायग्राम आपको मैंने दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। देखो ये क्या रहता है, इनर सेगमेंट होता है, ठीक है, ये वाला, और ये वाला होता है आउटर सेगमेंट, ठीक है। ऊपर रॉड सेल की बात कर रहे हैं और ये होती है इसकी डिस्क, ठीक है। उसके जी आउटर सेगमेंट यहाँ पे दिखा रखा है ये वाला, यहाँ पे मिलता है अपने को ये मेनली, ठीक है, Rhodopsin, ठीक है। ये चीज़ आपको हुई होगी क्लियर। आगे बात करते हैं, Rhodopsin is a conjugated protein, ठीक है। जो Rhodopsin है वो कौन से टाइप का प्रोटीन होता है, कंजुगेटेड प्रोटीन, ठीक है, जो कि मेडअप किससे बन के बना होता है, ओप्सिन प्लस क्रोमोफोर से, ठीक है। तो present in the rhodopsin called scotopsin, ठीक है। जो स्कोटोप्सिन होता है वो मेनली प्रेजेंट होता है Rhodopsin में, ठीक है। अब बात करते हैं अपन क्रोमोफोर की, क्या होता है, chemical substance developed colour in the cell, मतलब जो केमिकल सब्सटेंस डेवलप करते हैं किसका, कलर का, ठीक है, सेल के अंदर। Present in the Rhodopsin या फिर rod cells is called the retinal, ठीक है, रेटिनल, ठीक है, मतलब aldehyde of vitamin A. Vitamin क्या होता है, रेटिनॉल मतलब एल्कोहल, ठीक, अगर उसका एल्डिहाइड कर दिया तो क्या हो जाएगा, रेटिनल, ठीक है। तो जो क्रोमोफोर्स होते हैं उसमें मेनली क्या होता है, रेटिनल, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहाँ पे एक चीज़ दे रखी है, ठीक है, एक पॉइंट दे रखा है कि retinal derives from the carotenoid substance, ठीक है। जो रेटिनल होता है एल्डिहाइड्स ऑफ विटामिन ए, वो ड्राइव किससे होता है, कैरोटिनॉइड सब्सटेंस से, ठीक है, मेनली किससे, बीटा कैरोटीन से, और जो कि प्रेजेंट किस में रहता है, कैरेट्स के अंदर, ठीक है। गाजर वगैरह होती है इसलिए बोलते हैं बेटा गाजर, जो गाजर होती है उसको खाओ आराम से, तो उससे क्या होगा, आंखों की रोशनी बढ़ती है, इसलिए बढ़ती है क्योंकि उसके अंदर मिलता है अपने को क्या, रेटिनल। आगे बात करते हैं, retinal present in the form of eleven cis retinal, उसको अपन बोलते हैं रेटिनाइन फर्स्ट, ठीक है, जो कि ह्यूमन आइज में मेनली देखने को मिलता है, ठीक। रेटिनॉल किस फॉर्म में मिलेगा, इलेवन सिस रेटिनल, ठीक है। आपने पढ़े होंगे यार आइसोमराइजेशन, ठीक है, सिस और ट्रांस, तो सिस फॉर्म जो होता है इलेवन सिस रेटिनल के फॉर्म में मिलता है मेनली रेटिनल, ठीक है। Only this forms combined with the scotopsin to synthesize rhodopsin. जो Rhodopsin का फॉर्मेशन होता है वो eleven cis retinal plus the scotopsin मिला के बनाता है Rhodopsin, ठीक है। तो सिर्फ इलेवन सिस रेटिनल ही है जो काम का है, क्योंकि वही कंबाइन करने वाला स्कोटोप्सिन के साथ और फॉर्म करने वाला Rhodopsin को, ठीक है। आगे बात करते हैं अपन wald's visual cycle, ठीक है। ये पहले भी मैं आपको बेटा बायोकेमिस्ट्री में पढ़ा के आया हूँ, ठीक है, विटामिन ए में, ठीक है। अगर याद ना हो तो याद कर लेना, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है बायोकेमिस्ट्री प्लस physiology दोनों में, ठीक है। तो it is the photochemical changes in the rhodopsin. Rhodopsin में क्या फोटोकेमिकल चेंजेस देखने को मिलेंगे, ठीक है। Retina is isolated and examined in dark, ठीक है। जो रेटिना होता है अपने आइज का, उसको अपन ने आइसोलेट कर लिया और उसको एग्जामाइन कर, कर रहे हैं अपन डार्क कंडीशन में, ठीक है। तो डार्क में जो रॉड सेल्स होते हैं वो अपने को रेड कलर के दिखेंगे, ठीक है। और जो क्या होते हैं, अगर अपन उसको बात करते हैं कि अगर उनको अपन लाइट कंडीशन में अगर ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, किसको, रॉड सेल्स को, तो वो अपने को येलो कलर के दिखेंगे। कभी कभी आपने देखा होगा बेटा, जो कुत्ता होते हैं, उल्लू होते हैं, उनकी रात कभी रात में कभी आप उनकी आंखें देखना तो आपको उनकी आंखों का कलर कुछ अलग दिखेगा, या रेड दिखेगा या थोड़ा ब्लूइश दिखता है, ठीक है, तो इन्हीं की वजह से दिखता है, ठीक है। आगे बात करते हैं अपन यहाँ पे, ये पूरी पूरी अपनी क्या है, विजुअल साइकिल है, ठीक है, जो आपको यहाँ दिख रही है, ठीक है। तो पहले बात करते हैं अपन कहाँ से, Rhodopsin से, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा था, Rhodopsin को अपने को यूज़ करना है और वापस उसकी सिंथेसाइज करवानी है, ठीक है। जैसे ही light energy आती है तो Rhodopsin कर जाती है ब्रेक, ठीक है, किसमें, बाथोरोडोप्सिन में कर जाएगा ब्रेक। बाथोरोडोप्सिन से किसमें चेंज करता है वो अपना ल्यूमी Rhodopsin. ल्यूमी Rhodopsin से करता है metarhodopsin first and metarhodopsin second. जो मेटारोडोप्सिन सेकंड होता है वही होता है अपना एक्टिव Rhodopsin, ठीक है। मतलब इसको एक्टिव होने के लिए क्या बहुत सारे चेंज करने पड़े Rhodopsin को, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक चीज़ देख रहे होगे, यहाँ पे जो ब्लू कलर का दिखा रही है सारा का सारा फोटोकेमिकल चेंजेस की बात चल रही है, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो रहा है इसका रीसिंथेसाइज, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि अपना बन गया क्या एक्टिव Rhodopsin. अब एक्टिव Rhodopsin क्या करेगा, ब्रेक डाउन करेगा, क्योंकि अपने को पता है जो Rhodopsin है वो दो चीज़ों से मिलके बना है। Rhodopsin क्या है, कंजुगेटेड प्रोटीन, तो स्कोटोप्सिन से मिलके बना है, और सेकंड किससे बना होता है वो अपना ऑल सिस रेटिनॉल से। बट यहाँ पे क्या होता है जब वो ब्रेक करता है तो ऑल सिस रेटिनॉल काय में कन्वर्ट हो जाते हैं, ऑल ट्रांस रेटिनॉल में, ठीक है। अब क्या होता है यहाँ पे ऑल ट्रांस रेटिनॉल कन्वर्ट हो सकते हैं इलेवन सिस रेटिनल में, ठीक है। जो अपने जितने यहाँ पे बने हैं ऑल ट्रांस रेटिनल, ठीक है, तो वो कन्वर्ट किसमें हो सकते हैं, इलेवन सिस रेटिनल में। और यहाँ पे एक एंजाइम लगता है रेटिनल आइसोमरेज, ठीक है, एल्डिहाइड वाला, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूँ कि वो लीवर में जाते हैं, ठीक, तो लीवर में एक एंजाइम होता है डिहाइड्रोजिनेस, ठीक है, एन ए डी एच टू, ये क्या करवाता है, ये अपने ऑल ट्रांस रेटिनल को, ठीक है, एल्डिहाइड को कन्वर्ट करवा देता है ऑल ट्रांस रेटिनॉल में, ठीक है। अब रेटिनॉल में करवा दिया मतलब विटामिन ए, और विटामिन ए में क्या रेटिनॉल आइसोमरेज की वजह से कन्वर्ट हो जाता है इलेवन सिस रेटिनॉल में, ठीक है। सिस फॉर्म अपने को चाहिए था, सिस फॉर्म मिल गया, ठीक है, रेटिनॉल और रेटिनल दोनों के फॉर्म में। अगर जो रेटिनॉल है यार वो कन्वर्ट कर सकता है किसमें, एल्डिहाइड के फॉर्म में, ठीक है। यहाँ पे अगर रिडक्शन हो गया, ठीक है, एल्कोहल का, तो, तो किसका फॉर्म बना लेगा, इलेवन सिस रेटिनल, ठीक है, एल्डिहाइड। फिर फर्दर आगे क्या करेंगे, ये वापस से इसको टॉप्सिन के साथ मिल जाएगा कौन, इलेवन सिस रेटिनल, ठीक है। और इन दोनों के मिलने से बनता है अपना Rhodopsin, जो मैं आपको पहले भी बता के आया हूँ, ठीक है, कि जो Rhodopsin होता है उसका फॉर्मेशन किस, किससे होता है, eleven cis retinal plus the scotopsin से, ठीक है। तो ये तो अपनी क्या हुई Wald's visual cycle. आगे बात करते हैं अपन यहाँ पे synthesis of rhodopsin from the eleven cis retinal aldehyde, ठीक है, मतलब रेटिनाइन, ठीक है, faster than the from eleven cis retinol, मतलब कि जो अपनी सिंथेसिस होती है Rhodopsin की वो इलेवन सिस रेटिनल से जल्दी हो जाती है एज कंपेयर टू किसके, इलेवन सिस रेटिनॉल, ठीक है। मतलब जो इलेवन सिस रेटिनल होगा उससे जल्दी बन जाएगा, ठीक है। और जो अपना इलेवन सिस, जो अपना इलेवन सिस रेटिनॉल होता है एल्कोहल वाला, उससे जो विटामिन ए उससे थोड़ा स्लो होता है, ठीक है। आगे बात करते हैं अपन फोटो ट्रांजक्शन की, ठीक है, फोटो ट्रांसडक्शन, ठीक है। तो विजुअल और फोटो ट्रांसडक्शन, ठीक है, is a process by which the light energy converted into the receptor potential in the visual receptor. जो विजुअल रिसेप्टर्स हैं कोन और अपने रॉड, ठीक है, तो अब इसमें जो light energy आई है वो कन्वर्ट होनी है किसमें, अपनी बोल सकते हैं अपन रिसेप्टर पोटेंशियल में, ठीक है। तो उसी प्रोसेस को बोलते हैं फोटो ट्रांसडक्शन, ठीक है। ट्रांसडक्शन मेनली क्या होता है, कन्वर्जन ऑफ एनर्जी, ठीक है। फोटो मतलब लाइट, तो लाइट की जो एनर्जी आई उसको अपन कन्वर्ज कर रहे हैं, मतलब कि अपन बोल सकते हैं जो light energy थी उसको अपन ने कन्वर्ट करवा दिया electrical energy में, that's called the phototransduction, ठीक है।
तो आपको यहाँ पे एक चीज़ दिख रहा होगा, रॉड सेल कॉन्सेंट, ठीक है। तो आप जनरली पढ़ लेना बाद में बेटा, जब आप इसके नोट्स पढ़ो, जो काम की चीज़ें वो बता देता हूँ आपको, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ दिख रही होगी, ठीक है, ये अपना पूरा क्या है, रॉड, ठीक है, रॉड का डायग्राम है। अब क्या ये वाला सेगमेंट होता है अपना इनर सेगमेंट जो यहाँ पे लिख रखा है, और जो ऊपर वाला है ये होता है आउटर सेगमेंट, ठीक है। अब मेनली होता क्या है, देखो इनर सेगमेंट से बाहर निकलता है क्या, सोडियम, ठीक है, इनर सेगमेंट से बाहर निकलता है सोडियम। अब क्या होता है, जो आउटर सेगमेंट होता है तो आउटर सेगमेंट के पास होते हैं क्या, सोडियम के चैनल्स, ठीक है। अब ये सोडियम के चैनल्स रहते हैं यार, इन चैनल्स को ओपन रखने के लिए साइक्लिक जीएमपी की ज़रूरत पड़ती है। अगर साइक्लिक जीएमपी नॉर्मली प्रेजेंट रहता है वहाँ पे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, तो उसकी वजह से जो अपने सोडियम के चैनल्स रहते हैं वो हमेशा खुले रहते हैं outer segment of the rod cells, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है, जितना भी इनर सेगमेंट से सोडियम निकलता है वो सारा का सारा आउटर सेगमेंट्स में जाके अंदर घुस जाता है, ठीक है। मतलब कि अगर सोडियम बाहर निकलेगा तो इनर सेगमेंट के अंदर क्या होगा, नेगेटिविटी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी, ठीक है, इतना समझ आता है। अब क्या होगा, जैसे ही आउटर सेगमेंट के अंदर सोडियम घुस जाएगा तो वहाँ पे जो नेगेटिविटी होती है वो क्या कर जाएगी, डिक्रीज, क्योंकि वहाँ उसके अंदर क्या जा रहा है, पॉजिटिव चार्ज जा रहा है सोडियम, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपको करंट का एक फ्लो दिख रहा है, सोडियम निकल रहा है, फिर अंदर जा रहा है, फिर बाहर निकलेगा, फिर अंदर जाएगा, ठीक है। तो इससे वहाँ का जो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल होता है वो मेंटेन रहता है, ठीक है। और इसी जो करंट का फ्लो हो रहा है तो इसी को बोलते हैं क्या, डार्क करंट, ठीक है। और इसका पोटेंशियल कितना होता है, माइनस फोर्टीन मिली वोल्ट, ठीक है। अब इसको मैं पढ़ा देता हूँ आपको थ्योरी से। देखिए यहाँ पे रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल, ठीक है, इन सेंसरी रिसेप्टर्स, सेंसर जो अपने सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं उनमें कितना होता है resting membrane potential, minus seventy milli volt से लेके माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट के बीच में, ठीक है। ड्यूरिंग डार्कनेस, डार्कनेस के टाइम पे क्या होता है mainly, in visual receptors negativity is reduce. तो जब जैसे ही मान चलो डार्कनेस आई तो उस टाइम पे होता है जो नेगेटिविटी रहती है वो कर जाती है रिड्यूस, ठीक है। आगे बात करते हैं resting membrane potential is about the minus forty M M B, ठीक है। अगर नेगेटिविटी रिड्यूस करेगी अगर रिसेप्टर सेल की तो क्या हो रहा है, मतलब उसके अंदर सोडियम जा रहे होंगे कहीं ना कहीं से, तभी तो इसकी नेगेटिविटी रिड्यूस कर रही है। तो अब मान के चलो कि अगर माइनस सेवनटीन और माइनस नाइनटीन के बीच में माइनस सेवेंटी फाइव था, अब वो किस में पहुंच गया, माइनस फोर्टी पे, तो नेगेटिविटी तो कम हुई ना, ठीक है, because of influx of sodium ions, ठीक है। लेकिन जब डार्क कंडीशन, इन डार्क, ठीक है, तो sodium ions pump out of the inner segment of the red cells और टू एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, ठीक है। यहाँ पे रेड, रेड नहीं होगा बेटा, ये रॉड होगा, ठीक है। तो ये आपको इस चीज़ को याद रखना है, ठीक है। रेड नहीं होगा वो रॉड होगा, गलती से लिखा गया है, ठीक है। तो rod cell to extra cellular fluid, ठीक है। तो अब क्या होगा, डार्क कंडीशन जो सोडियम आयंस थे वो पंप आउट, जो इनर सेगमेंट था रॉड सेल का वहाँ से बाहर निकल रहे थे, ठीक है। जब वो बाहर निकल आएंगे तो कहाँ जाएंगे, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, ठीक है। अब सोयन जो सोडियम्स आयन है, ठीक है, leaks backs into the rod cells through the outer segment. अब क्या होता है कि जो सोडियम आयंस बाहर निकल के पहुंच रहे हैं एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, अब जो साइक्लिक जीएमपी होता है वो क्या करता है, वहाँ पे सोडियम के चैनल्स खुले रखता है, कहाँ, जो आउटर सेगमेंट है, ठीक है। तो आउटर सेगमेंट में सोडियम के चैनल खुले थे, तो अब क्या होगा, वो सोडियम क्या लीक करके पहुंच जाते हैं आउटर सेगमेंट के अंदर, ठीक है। तो sodium ions leak back into the rod cells through the outer segments, ठीक है। तो reduce electronegativity inside the rod cell. अब क्या होगा, जो वहाँ के अंदर जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी थी वो वहाँ पे रिड्यूस कर जाती है, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर क्या पहुँच गया अब सोडियम आयंस। तो सोडियम आयंस उस आउटर मेम्ब्रेन के अंदर क्या करेगा, वहाँ की नेगेटिविटी को पूरी पूरी क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है कि बाहर निकल रहा है सोडियम, अंदर आ रहा है सोडियम, तो इस वजह से वहाँ पे क्या एक बना रहता है पोटेंशियल कांस्टेंट, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं अपन डार्क करंट, ठीक है, उस करंट की वजह से, ठीक है। तो influx of sodium ions because of the cyclic, ठीक है, GMP always keep sodium channels open, ठीक है, जो मैं आपको पहले ही बता के आया। आगे बात, बात करते हैं phototransduction cascade of receptor potential, ठीक है। तो when other sensory receptor excited, ठीक है, electrical response is in the form of the depolarization, ठीक है। अगर मान के चलो कि कोई से भी अपना जो सेंसरी रिसेप्टर्स हैं अगर वो एक्साइट करते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से अपने को इलेक्ट्रिकल रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा किस फॉर्म में, डीपोलराइजेशन के फॉर्म में। डीपोलराइजेशन में क्या होता था, यहाँ से मान चलो आपकी ये मेम्ब्रेन है, ठीक है, अंदर स्पेस है, तो अंदर जनरली नेगेटिव होता था, बाहर पॉजिटिव होता था। बट क्या होता है डीपोलराइजेशन में कि पॉजिटिव चार्ज अंदर मूव करता है तो अंदर क्या पॉजिटिविटी डेवलप कर लेता है और बाहर नेगेटिव चार्ज डेवलप कर लेगा, ठीक है। तो ये अपने डीपोलराइजेशन की कंडीशन होती थी, ठीक है। But in the visual receptors the response in the form of the hyperpolarization. लेकिन जो विजुअल रिसेप्टर्स होते हैं उनमें अपने को जो डीपोलराइजेशन देखने को तो नहीं मिलेगा, वहाँ पे जो अपने को इलेक्ट्रिकल रिस्पॉन्स देखने को मिलता है वो अपने को देखने को मिलता है हाइपर पोलराइजेशन, ठीक है। हाइपर पोलराइजेशन क्या हो गया, ठीक है। तो अब देखो यार मेनली होता क्या है, ठीक है। देखो ऐसा होता है कि आपके पास ये क्या है, अपना रॉड सेल है, ठीक है, कलर ले लेते हैं यहाँ पे, ये अपने पास रॉड सेल इसका आउटर है और इसके बाद इसके अंदर क्या है, ये इनर, ठीक है, जो भी है, अच्छा डायग्राम नहीं बन पाया कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। और इसमें क्या होता है, जो आउटर मेम्ब्रेन होती है इसमें होते हैं यहाँ सोडियम के कुछ चैनल्स, ठीक है, तो यहाँ से सोडियम अंदर जाएगा। तो अब यहाँ पे आपको एक चीज़ देखनी है कि जनरली होता क्या है कि देखो जब साइक्लिक जीएमपी की हो जाएगी डिफिशियंसी, ठीक है, साइक्लिक जीएमपी हो गया कम, क्योंकि साइक्लिक जीएमपी कन्वर्ट कर गया फाइव जीएमपी में, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है, जो यहाँ पे सोडियम के चैनल थे ये कर जाएंगे क्लोज, तो कुछ ऐसे क्लोज कर गए, तो अब इनके बीच में क्या नहीं बचा, पैसेज नहीं बचा। तो क्या होता है जनरली आपको पता है कि जो इनर सेगमेंट होता है उससे तो सोडियम बाहर निकलता ही रहता है, ठीक है। बट अपन डार्क करंट में अपन ने क्या देखा था, जो सोडियम था वो चला जाता है किससे, सोडियम चैनल्स के थ्रू आउटर सेगमेंट में अंदर, और उस चीज़ को मेंटेन करके रखता है पोटेंशियल को, ठीक है। बट लेकिन यहाँ पे अपन ने एक टॉप एक चीज़ पढ़ी है कि जो रिस्पॉन्स देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है किसमें, हाइपर पोलराइजेशन की कंडीशन। हाइपर पोलराइजेशन में मेनली होता है क्या है कि जो सेल होता है सेल के अंदर नेगेटिविटी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है एज कंपेयर टू जो कि वहाँ की रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल के टाइम पे रहता है, ठीक है। यहाँ पे डीपोलराइजेशन नहीं देखने को मिलेगा, यहाँ पे सिर्फ आपको हाइपर पोलराइजेशन देखने को मिलेगा। कैसे मिलता है कि जनरली सोडियम तो बाहर निकलता रहता है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, बट लेकिन वो सोडियम आउटर मेम्ब्रेन के थ्रू अंदर एंटर नहीं कर पाता, क्योंकि वहाँ जो सोडियम के चैनल्स वो क्लोज रह जाते हैं, क्योंकि साइक्लिक जीएमपी की डिफिशियंसी हो गई। तो इस वजह से अंदर से पॉजिटिविटी बाहर जा रही है, तो अंदर नेगेटिविटी इंक्रीज करती जाएगी। अगर अंदर नेगेटिविटी बेटा इंक्रीज करती जाएगी तो अंदर जो नेगेटिविटी है इंक्रीज कर गई, तो मतलब जो नॉर्मली अपना कितना था माइनस सेवेंटी से लेके कितना माइनस नाइन्टी के बीच में रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल रिसेप्टर का यहाँ पे, ठीक है, तो उससे भी ज़्यादा नेगेटिव हो जाता है, ठीक है। जब रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल में जितनी नेगेटिव थी अगर उससे ज़्यादा नेगेटिव हो जाए, ठीक है, मैम उसके अंदर सेल के अंदर रिसेप्टर के अंदर, तो उसी कंडीशन को अपन क्या बोलेंगे, हाइपर पोलराइजेशन कंडीशन, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो इनर सेगमेंट होता है वहाँ से तो सोडियम बाहर निकलता जा रहा है, ठीक है, लेकिन जो आपका आउटर सेगमेंट है उसके अंदर से सोडियम अंदर एंटर नहीं कर पा रहा सेल के अंदर। क्यों? क्योंकि सोडियम के वहाँ पे चैनल्स क्या हो जाते हैं बंद, क्योंकि साइक्लिक जीएमपी हो जाती है डिफिशियंसी। इस वजह से सेल के अंदर नेगेटिविटी क्रिएट करती जाती है, क्रिएट कर जाती है और हाइपर पोलराइजेशन की कंडीशन डेवलप्ड हो जाती है। और जो कि रिस्पॉन्स होता है किसका, जैसे कि कुछ कुछ तो क्या डिपोलराइजेशन होकर रिस्पॉन्स शो करते हैं, बट लेकिन यहाँ पे रिसेप्टर्स अपना हाइपर पोलराइजेशन की कंडीशन में रिस्पॉन्स शो करते हैं, ठीक है, किसी भी लाइट के स्टिमुलस के लिए, ठीक है। तो यार यही था। इसके बाद आपको यहाँ पे बता देता हूँ मैं कैस्केड वगैरह, ठीक है, फ्लो चार्ट के थ्रू, ठीक है। तो क्या होता है, इलेवन सिस रेटिनल रहता है, ठीक है, लाइट आई, ठीक, तो मेटारोडोप्सिन सेकंड बना था, Wald's visual cycle में देख लिया अपन ने, ठीक है। इस वजह से क्या होता है, एक्टिवेशन ऑफ ट्रांसड्यूसिन, ठीक है, जो कि जी प्रोटीन्स होते हैं, जब वो एक्टिवेट करते हैं तो उनकी वजह से एक्टिवेशन किसका होता है, साइक्लिक जीएमपी फॉस्फोडाइस्ट्रेस एंजाइम का, ठीक है। जो एंजाइम क्या करवाएगा यहाँ पे साइक्लिक जीएमपी को कन्वर्ट करवाता है, ठीक है, फाइव जीएमपी में। तो अब यहाँ पे जो कन्वर्जन हो गया साइक्लिक जीएमपी का फाइव जीएमपी में, तो यहाँ पे साइक्लिक जीएमपी का अमाउंट डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है। तो decrease the concentration of the cyclic GMP, तो इस वजह से जो closure of the sodium channels हो जाता है, क्योंकि जो सोडियम के चैनल्स ओपन किसकी वजह से थे, साइक्लिक जीएमपी की वजह से। अब साइक्लिक जीएमपी बचा नहीं तो वो सोडियम चैनल कर जाएंगे क्लोज, तो इस वजह से देखने को मिलता है hyper polarization in the receptor cells, ठीक है। तो ये अपने को समझ आ गया, ठीक है। अब decrease in the releasing of glutamate, अगर ग्लूटामेट का डिक्रीज हो रहा है रिलीजिंग, ठीक है, तो इस वजह से अपने को जो रिस्पॉन्स है वो बाइपोलर और गैंग्लियन सेल्स में देखने को मिलता है जनरली, ठीक है। तो ये था अपना पूरा का पूरा कैस्केड रिएक्शन, ठीक है। तो इसको आप एक बार नोट से अच्छे से पढ़ लेना, अगले लेक्चर में आपको बताऊंगा डार्क अडप्टेशन, लाइट अडप्टेशन, ठीक है। बाकी अच्छे से पढ़ाई करो, आप मेहनत करो। Thank you for watching and keep learning.